स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए, जिन बच्चों ने MP Board में इस बार के supplementary exam दिए हैं उनको तो MP Board ने काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रखा है। रोज़ अपन चेक करते हैं कि
रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं।
पर इसके बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन सामने नहीं आ रही है। इसी बीच MP Board की तरफ से एक नोटिस जारी किया जाता है जिसमें कि आपको फिक्स डेट एंड टाइम बताया जा रहा है कि इस दिन और इतने टाइम पर आपका supplementary exams का रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा। अब ये जो नोटिस है वो काफ़ी ज़्यादा बच्चों के बीच में घूम रहा है, तो कहाँ से ये नोटिस आया है, क्या इसमें आपको बताया गया है, बताता हूँ आपको इस वीडियो में। नए हैं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा, MP Board की सारी जेन्युइन अपडेट्स आप तक टाइम पर पहुँच जाएंगी। अब ये जो नोटिस आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आप में से काफ़ियों ने मेरे पास भेजा था। इसमें आपको बताया जा रहा है कि 31 अगस्त दोपहर 12:30 बजे आपके supplementary exams का रिजल्ट अनाउंस हो जाएगा। इसको अगर आप पढ़ेंगे तो पूरी सेम टू सेम वैसी इन्फॉर्मेशन दी गई है जैसा कि MP Board देता है। पर मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, ये जो नोटिस है वो पूरी तरीके से फेक है। कहाँ से ये नोटिस आया है तो कुछ यूट्यूब वीडियोज़ पर भी मैंने ये नोटिस देखा था। उन वीडियोज़ के अगर आप कमेंट्स देखें तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ये नोटिस सही है या फिर फेक है। वैसे तो ये नोटिस पूरी तरीके से फेक है, इसको एडिट किया गया है। ऊपर जो 27 तारीख की डेट है उसका फॉन्ट भी आप देखकर समझ गए होंगे कि MP Board कभी भी इस फॉन्ट में या फिर पूरा नोटिस MP Board एक ही फॉन्ट में जारी करता है। डेट में कोई दूसरा फॉन्ट है, नीचे आप देखेंगे तो कोई दूसरा फॉन्ट है, बाकी जो डेट और टाइम है उसमें भी आप दूसरा फॉन्ट देख पा रहे होगे। तो ये पूरी तरीके से फेक नोटिस है। इस टाइप की काफ़ी सारी चीज़ें यूट्यूब पर हो रही हैं, काफ़ी ज़्यादा वेबसाइट्स पर भी आपको ऐसा बताया जा रहा है कि supplementary exams का रिजल्ट अनाउंस हो गया है, पर MP Board की तरफ से अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट सामने नहीं आई है कि कौन से दिन और कितने टाइम पर आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। तो ये जो आपको वीडियोस में फेक नोटिस बना बना के दिखा रहे हैं एडिट कर करके, तो ये आपको सिर्फ डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं। मैं आपको नाम नहीं बता रहा हूँ, आपको पता है कि ये चीज़ें कहाँ पर हो रही हैं। तो इन चीज़ों से थोड़ा सा बच कर रहिएगा क्योंकि ये आपको सिर्फ फेक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि आपकी जो टेंशन है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब इन्होंने 31 तारीख का बता दिया, अब 31 तारीख को काफ़ी बच्चे गए चेक करने, अब उनका रिजल्ट शो ही नहीं हो रहा है, तो उनको यहाँ पर टेंशन हो जाती है कि 31 तारीख को रिजल्ट आ गया पर हमारा ही शो नहीं हो रहा है। तो इन चीज़ों से बच कर रहिएगा। बाकी जो भी सही इन्फॉर्मेशन आती है वो मैं आपको बता ही रहा हूँ, तो कनेक्टेड रहिएगा। एंड कुछ गवर्नमेंट टीचर से भी मैंने कॉन्टैक्ट किया है, उनका भी यही कहना है कि 4 से 5 दिन के अंदर आपका रिजल्ट अनाउंस हो सकता है। एंड MP Board जिस सिस्टम पर काम करता है तो वो आपको ऑफिशियल नोटिस ज़रूर से देगा, उसमें आपको डेट एंड टाइम बताई जाएगी, उसके बाद ही आपका रिजल्ट अनाउंस होगा। ऐसे डायरेक्ट रिजल्ट अनाउंस होने के काफ़ी कम चांसेस हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी वो मैं आपको बता ही दूंगा, तो कनेक्टेड रहिएगा। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।